Hello my dear students, my name is Sunil Shinde, welcome to Shinde's chemistry techniques. चलिए अपना अभी चैप्टर हो गया है बहुत दिनों के बाद ख़त्म, aldehyde, Ketones and Carboxylic acid. अब आप लोग वेट कर रहे होंगे उसके MCQS के, तो अब MCQS आज हम डिस्कस करेंगे उसके ऊपर। देखिए इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन बनाया वो है मैंने एसीटोन। एसीटोन इज, चार ऑप्शन सामने आपके, सिंपल से हार्ड की तरफ जाएंगे, ठीक है ना। एसीटोन इज क्या है? ए ऑप्शन में सिमेट्रिकल, बी ऑप्शन में असिमेट्रिकल, सी ऑप्शन में मिक्स्ड कीटोन और डी ऑप्शन है Carboxylic एसिड। क्या हो सकता है एसीटोन? अगर आप एसीटोन का फॉर्मूला लिख के देखते हैं तो आपको क्या मिलेगा, उसका फॉर्मूला देख लीजिए, C H three C O C H three, ये है एसीटोन। ओके, अब थोड़े थोड़े से सिंपल क्वेश्चन रखने पड़ेंगे क्योंकि अभी आपके स्टार्टिंग है। एसीटोन, एसीटोन में देखो दोनों साइड मिथाइल ग्रुप है, मतलब ये हो जाएगा आपका सिमेट्रिकल कीटोन, असिमेट्रिकल नहीं होगा। जब डिफरेंट होगा तो असिमेट्रिकल, मिक्स भी जब डिफरेंट होगा तो मिक्स्ड होगा, और कार्बोक्सिलिक तो है ही नहीं है, तो इसका आंसर आपका ए बहुत करेक्ट है। ओके, तो ये हो गया इसका एसीटोन, क्लियर हो गया, सिंपल था क्वेश्चन। अब देखते हैं the acid which contains the aldehyde group is. अब यहाँ चार एसिड दिए हुए, एक है एसिटिक एसिड, दूसरा है फॉर्मिक एसिड, तीसरा है बेंजोइक एसिड, चौथा है प्रोपेनिक एसिड। अब ऐसा एसिड जिसमें क्या होना चाहिए, अल्डिहाइड ग्रुप होना चाहिए। आप सोचिए क्या हो सकता है, अगर मैं एसिटिक एसिड लिख के देखता हूँ, एसिटिक एसिड तो क्या रहता है उसका formula C H three C O O H, नहीं है इसके अंदर तो। फिर फॉर्मिक एसिड लिखा मैंने H C O O H, बोले सर इसमें भी नहीं है, लेकिन इसमें मुझे दिख रहा है। इसको अगर आप ऐसे इसको लिख के देखो, इसको अगर मैं स्ट्रक्चरल लिख के देखा तो आपको C double bond O O H ऐसा आएगा, लेकिन इसको लिखेंगे अगर आप structurally C double bond O O H, देखो इसमें भी अब क्या दिख रहा है, अल्डिहाइड ग्रुप दिख रहा है, देखो एच सी एच ओ दिख रहा है, मेरे को दिख रहा है अल्डिहाइड ग्रुप, मतलब इसके अंदर कार्बोक्सिल ग्रुप भी है, ठीक है ना, सी ओ एच भी है, अल्डिहाइड ग्रुप भी है, हाइड्रोक्सिल ग्रुप भी है, कीटोनिक ग्रुप है, चार चार फंक्शनल ग्रुप है इसमें। मालूम है क्या, बहुत चमत्कारी है कंपाउंड ये, मतलब इसके अंदर कार्बोक्सिल ग्रुप भी है, ठीक है, ये तो दिख गया कार्बोक्सिल ग्रुप, कीटोनिक ग्रुप भी है, दिख रहा है इसके अंदर, फिर अल्डिहाइड ग्रुप भी है, ठीक है ना, और कीटोनिक ग्रुप भी है, ऐसे चार फंक्शनल ग्रुप है इसके अंदर, ठीक है ना, अल्डिहाइडिक, कीटोनिक, कार्बोक्सी और हाइड्रोक्सी, चार फंक्शनल ग्रुप, उसलिए आंसर आपका बी हो जाएगा। बाकी भी नहीं आएगा, बेंजोइक एसिड नहीं आना, आप चाहो तो ड्रॉ करके देख सकते हो, बेंजोइक एसिड ड्रॉ किया मैंने अगर ऐसा, तो देखो इसमें सी ओ एच नहीं है इसके अंदर, देखो लगा के देख लिया, ऐसा एक्सपेंड करके देख लो, देखो नहीं है। प्रोपेनिक एसिड नहीं मिलेगा आपको, देखो C H three C double bond O, एक मिनट, प्रोपेनिक बोला ना, तो C H three C H two C O H नहीं है, प्रोपेनिक भी नहीं है, है ही नहीं है। तो अभी आपका समझ में आया अभी आपको, तो इसका आंसर बी आएगा। ओके, चलिए अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ अब, ठीक है ना, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये। ओके, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The IUPAC name of alpha, a alpha, क्या बोला यहाँ पे, अ अल्फा मिथाइल ब्यूटल्डिहाइड। पहले आप उसका स्ट्रक्चर ड्रॉ करके देख लीजिए। अल्फा मिथाइल मतलब सी एच थ्री और क्या ब्यूटल्डिहाइड मतलब चार कार्बन हो गए, स्ट्रेट चेन में चार, एक दो तीन चार, ओके। तो अल्फा पे क्या है, मिथाइल, ये अल्फा मिथाइल ब्यूटल्डिहाइड देख लीजिए, सब सिखाया मैंने आपको। अल्फा मिथाइल ब्यूटल्डिहाइड, इसका आईयूपीएसी नेम नंबरिंग कीजिए, one two three four, two methyl क्या आएगा, butane one al, two methyl butanal, ये आ जाएगा। ये थ्री है, ये टू है, ये दो तो मैच ही नहीं होते हैं, इसका आंसर डी होगा, टू मिथाइल ब्यूटेनल, मतलब वन लिखने की जरूरत नहीं है। ये हो गया इसका स्ट्रक्चर, देख लीजिए, क्लियर है। चलो तीन हो गए क्वेश्चन, कर लीजिए नोट। ओके, अब देखते हैं फोर्थ क्वेश्चन। यहाँ पे लिखा बेंजीन को कार्बन मोनोऑक्साइड और एचसीएल के साथ इन द प्रेजेंस ऑफ क्या लिया, अनहाइड्रस एल्यूमिनियम क्लोराइड, उसका नाम है benzaldehyde. This reaction is known as, reaction पूरा दिया हुआ है, सिर्फ आपको चार ऑप्शन में से ढूंढना है कौन सा रिएक्शन है। स्टीफन रिएक्शन वो तो नाइट्राइल से आता है, इटार्ड रिएक्शन वो आपका मिथाइल बेंजीन का ऑक्सीडेशन से आएगा, रोजनमुंड इसका आएगा आपका किससे आता है, असाइल क्लोराइड से आता है, मतलब लास्ट आंसर होगा गटरमैन कोच फॉर्मुलेशन। क्लियर है? बिल्कुल आसान है, मतलब आपका जो कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर चाहिए, मैं पहले बता रहा हूँ। अगर आपने बिना स्टडी किए हुए अगर इसको सॉल्व करते तो कोई काम का नहीं है, पहले आप स्टडी कीजिए पूरा, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which of the following compound is oxidise to prepare ethyl methyl ketone, मतलब इथाइल मिथाइल कीटोन कैसे बनता है वो देख लीजिए। इथाइल मिथाइल कीटोन मतलब C H three ethyl methyl ketone, ये स्ट्रक्चर है। मतलब ये किससे बन सकता है, अल्कोहल, यहाँ चार हमको एक एसीटोन इससे तो बनेगा नहीं, यहाँ हटा दो। अब ए बी सी में से सोचना है। अब इथाइल मिथाइल कीटोन मतलब कीटोनिक ग्रुप में कौन सा ऑक्सीडाइज होगा, देख लीजिए किससे, किसके ऑक्सीडेशन से बना होगा सोचना पड़ेगा आपको, अल्कोहल के। मतलब अगर मैं चाहूँ तो डायरेक्ट शॉर्टकट भाग सकता हूँ इसको। देख लीजिए यहाँ पर मैंने ये डबल बॉन्ड ओ है ना, मैंने एक हाइड्रोजन यहाँ पे अटैच किया, ये बॉन्ड हटाया और एक हाइड्रोजन यहाँ पे किया, मतलब ब्यूटेन टू ऑल से बन रहा है, खत्म, शॉर्टकट। ऑक्सीडाइज इसको मतलब ब्यूटेन टू ऑल को ऑक्सीडाइज होके क्या बनेगा आपका, देख लीजिए आपको ऑक्सीडाइज हो रहा है ना, तो ब्यूटेन टू ऑल ऑक्सीडाइज होके क्या बनेगा आपका, बनेगा क्या यहाँ पर इथाइल मिथाइल कीटोन। याद आया? मतलब कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर, बिल्कुल क्लियर, मतलब क्लियर, कोई कंफ्यूजन बिल्कुल ही नहीं चाहिए। तो इसका आंसर सी होगा। हो गया, चलिए कर लीजिए नोट।
ओके, अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लीजिए। In Stephen reaction nitriles are reduced to corresponding. Nitrile मतलब साइनाइड ग्रुप किसमें रिड्यूस होता है, याद कीजिए क्या बोलता है उसे, अल्डिहाइड बनता है। अल्डिहाइड पहले इमीन बनेगा और बाद में क्या बनेगा, अल्डिहाइड। मतलब इंटर, इसमें अल्डिहाइड तो कहीं दिख ही नहीं रहा मुझे, ओन दिख रहा है, ऑल दिख रहा है, इमीन दिख रहा है और अमाइन दिख रहा है, मतलब इसमें इमीन बनने वाला है, इमीन। ओके, क्योंकि इंटरमीडिएट इमीन बनता है, अल्काइल इमीन, और उसके बाद क्या बनता है आपका अल्डिहाइड ग्रुप। उसके लिए इसका आंसर क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा, सॉरी बी आ जाएगा इसका आंसर, इमीन। आसान है, ज़्यादा हार्ड नहीं है। Which of the following will react with acetaldehyde to give white crystalline solid? चार ऑप्शन है, sodium hydrogen sulphate, sodium sulphite, sodium hydrogen sulphite, sodium carbonate. अगर हमने देखा इसमें चार में से रिएक्शन इसी के साथ होते हुए हमने देखी है, बाकी के साथ आई नहीं अपने सिलेबस में, इसलिए आंसर यही होगा, सोचने की जरूरत नहीं करके देखने की, ठीक है ना। चलिए, द अटैक ऑफ न्यूक्लियोफाइल मतलब R N H two on carbonyl group is favoured by, तो यहाँ पे दिया है high acidity, low basicity, high basicity, low acidity. ये वीक एसिडिक मीडियम में होता है, उसका मैं पीएच बता देता हूँ, इसका आंसर ये होगा। पीएच जो होता है उसका पीएच आपको एक्स्ट्रा बता रहा हूँ, इसका जो पीएच होता है वो 3.53 लेना पड़ता है इसका पीएच, मतलब थोड़ा एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है ये, बन जाएगा ना। लो एसिडिटी में होने वाला ये रिएक्शन, और रिएक्शन रिवर्सिबल होता है ये। ओके, ये आपका हो गया आपका अमोनिया डेरिवेटिव याद है ना आपको, अमोनिया डेरिवेटिव के साथ रिएक्शन है, एडिशन रिएक्शन होने वाले, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन, ठीक है ना, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन एलिमिनेशन रिएक्शन बोलते हैं इसको हम लोग। ओके, चलिए इतना कर लीजिए फटाफट, नोट डाउन फटाफट। ओके, अब देखते हैं ninth question. A water soluble compound A, उसका फॉर्मूला क्या दिया है, सी थ्री एच सिक्स ओ। अब सी थ्री एच सिक्स ओ, इससे आपका अल्कोहल भी बन सकता है, अल्डिहाइड भी बन सकता है, कीटोन बन सकता है, आपको बता देता हूँ मैं। Alcohol, aldehyde, ketone. Does not evolve hydrogen gas, अब हाइड्रोजन इवॉल्व नहीं कर रहा है विथ सोडियम, मतलब alcohol cancel, but gives pink colour with Schiff's reagent, मतलब ketone cancel. The compound A is, सीधी सी बात है अल्डिहाइड, इसमें लिखा है अल्कोहल नहीं है, एन ईथर नहीं है, अल्डिहाइड है, कीटोन नहीं है। देखो ऐसे करते जाना है, कुछ भी नहीं कि क्वेश्चन दिख रहा है बहुत बड़ा, लेकिन है क्वेश्चन इसके अंदर। क्या बोला है कि वाटर सॉल्युबल कंपाउंड ए बोला है, तो वो क्या है सी थ्री एच सिक्स ओ, इससे तीन कंपाउंड बनते हैं। एक तो आपका प्रोपे मतलब प्रोपेनॉल बनेगा, प्रोपेन वन ऑल, इससे बनेगा आपका एसीटोन बनेगा मतलब प्रोपेनोन, और उसके फिर बनेगा आपका अल्डिहाइड और कीटोन और अल्कोहल हो गया, अल्डिहाइड हो गया, अल्डिहाइड बनेगा आपका प्रोपेन अल्डिहाइड बनेगा, है ना। अल्डिहाइड की बात करें तीन कार्बन तो प्रोपेन अल्डिहाइड, और कीटोन में एसीटोन, और अल्कोहल की बात करें तो प्रोपेन वन ऑल बनेगा। तो और अब यहाँ लिखा है does not evolve hydrogen gas, hydrogen evolve नहीं करना मतलब अल्कोहल होता तो इवॉल्व करता, सोडियम हाइड्रोजन रिप्लेस करता, याद करो दो चैप्टर कंबाइन हो गए यहाँ पर अभी आपके, तो बनता है सोडियम प्रोपोक्साइड बन रहा था, ठीक है, लेकिन नहीं कर रहा है, but gives pink colour with Schiff's reagent, pink colour दे रहा है, इसका मतलब वो अल्डिहाइड होगा, कीटोन नहीं करता है शो, इसका आंसर सी करेक्ट है।
फिर देखिए aldol condensation is a reaction given by, मतलब टेंथ क्वेश्चन क्या बोल रहा है, aldol condensation is a reaction given by. तो Aldehydes हैविंग अल्फा बराबर है, Ketones हैविंग अल्फा ये भी बराबर है, Aldehydes in the presence of sodium carbonate हो, ये भी हो सकता है, ठीक है ना। और डी बोल रहा है बोथ ए एंड बी। अब लेकिन यहाँ पे डी देने के कारण ये हट गया, ऑल भी लिखता तो भी करेक्ट होता, क्योंकि Aldehydes in the presence of sodium carbonate लेते हैं ना, अल्कली लेते हैं, N A O H, K O H, sodium carbonate, barium hydroxide ले सकते हैं हम यहाँ पर, ठीक है। तो अब यहाँ पे दो इसी ऑप्शन में उसलिए आंसर आपको डी करना पड़ेगा, ऑल ऑफ दिस दिया होता तो भी करेक्ट होना था, ठीक है। फिर Clemmensen reduction is dash reaction बोल रहा है, क्लेमेंशन डिहाइड्रेशन नहीं होता इसके अंदर, डीऑक्सीजनेशन होता है, ऑक्सीजन निकलता है, डीकार्बोक्सिलेशन नहीं होता, डी इलेक्ट्रिशन नहीं होता, इसका आंसर बी है। देखो तो क्लेमेंशन जो होता है आपका, क्लेमेंशन वो क्या होता है, डीऑक्सीजन, तो ऑक्सीजन निकलता है, वाटर निकल जाता है और हाइड्रोकार्बन बनता है। याद कीजिए क्लेमेंशन, वुल्फ किश्नर, क्लेमेंशन सब आपको आने चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन सारे इसके। आपको कंफ्यूजन इसके अंदर कर लीजिए इसको नोट। ओके, अब देखते हैं twelfth question, which of the following gives positive haloform test and positive Fehling solution test. चार ऑप्शन है, इथेनॉल, तो इथेनॉल हेलोफॉर्म दे सकता है लेकिन फेलिंग्स नहीं देगा, दोनों के दोनों पॉजिटिव देना चाहिए, फेलिंग्स लिए एल्डिहाइड चाहिए। एसीटोन दोनों, एसीटोन, अ, हेलोफॉर्म देगा सॉरी, लेकिन, अ, ये नहीं देगा, फेलिंग्स नहीं देगा, करेक्ट है ये भी। तो ये दोनों के दोनों नहीं शो कर रहे, दोनों करने चाहिए एक साथ, एक कर रहा है दोनों से। एसिटल्डिहाइड, अभी देखिए हेलोफॉर्म भी करेगा और फेलिंग भी करेगा। हेलोफॉर्म के लिए देख लीजिए यहाँ पे सी एच थ्री सी, देखो यहाँ पे क्या है सी ओ एच, देखो हेलोफॉर्म के लिए इतना ग्रुप चाहिए, C H three C O group है इसके पास, और अल्डिहाइड उसलिए वो फेलिंग्स भी देगा, मतलब इसका आंसर ये मैच हो गया, दोनों के दोनों ही पॉजिटिव देगा। देखो दो कंसेप्ट मिक्स हो गए हैं, उसके लिए ऐसे क्वेश्चन जिसको आते हैं दो कंसेप्ट मिक्स करके उसके कंसेप्ट बहुत अच्छे हैं, ऐसा बोलूँगा मैं, बराबर है। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है thirteen, when two molecules of formaldehyde, formaldehyde alpha hydrogen नहीं है, reacts in the presence of base to produce methyl alcohol and sodium formate, the reaction is known as, समझ में आ गया होगा। अब क्लीमेंशन तो नहीं है, वुड्स नहीं है, दोनों में से कौन सा होगा, कैनिजारो। अगर यहाँ पे बेंज, यहाँ पे होता कौन सा आपका, अगर, अ, एसिटल्डिहाइड होता तो फिर एल्डोल शो करता, फिर उसके प्रोडक्ट चेंज हो जाते। ओके चलिए कर लीजिए इसको नोट। ओके अब देखते हैं fourteen question, Schiff's reagent is obtained by passing Gas in aqueous solution of rosa aniline. तो सिर्फ हम कौन सी गैस पास करते हैं आपको याद होगा, सल्फर डाइऑक्साइड। NO2 नहीं करते, कार्बन डाइऑक्साइड नहीं करते, सल्फर डाइऑक्साइड गैस, क्योंकि जो, अ, शिफ्स रिएजेंट होता है वो क्या होता है, magenta coloured para rosa aniline hydrochloride. उसमें अगर हम SO2 gas पास करते हैं तो कलर लेस हो जाता है सोल्यूशन, मेजेंटा कलर से कलरलेस, और जैसे उसको अल्डिहाइड से रिएक्शन करते हैं तो उसका फिर से क्या होता है, पिंक कलर रीअपियर हो जाता है। ओके, ऐसा है ये। चलिए अब हम यहाँ पे देखते हैं, इधर देखो, अ, C H two double bond, अभी इसका आंसर क्लियर हो गया ना। अब देखिए C H two double bond, फिर एच बी आर से रिएक्शन एक्स बनेगा, एक्स का हाइड्रोलिसिस किया तो वाई बनेगा, वाई को सोडियम हाइड्रोक्साइड से रिएक्शन जेड बनेगा, और जेड आपको आइडेंटिफाई करना है यहाँ पे, जेड क्या होगा आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। ठीक है, चलो करके देखते हैं। यहाँ पर इसका सोल्यूशन यहाँ लिख रहा हूँ मैं, C H two double bond C H two plus H B R. अब ये 11 से एडिशन कर दो इसके अंदर, ये एच यहाँ पे कर दो, बी आर यहाँ पे कर दो। ओके, तो यहाँ पे क्या बनेगा एक्स आपका C H three single bond C H two B R, ये बन गया आपका एक्स बन गया। अब इसका हाइड्रोलिसिस करना है, मतलब हाइड्रोलिसिस का मतलब होता है, देख लीजिए हाइड्रोलिसिस वर्ड यूज किया है, हाइड्रोलिसिस, हाइड्रोलिसिस मतलब होता है एडिशन ऑफ वाटर। ठीक है, तो मतलब हाइड्रोलिसिस करेंगे तो आप लोग यहाँ से के ओ एच, एन ओ एच कुछ भी ले सकते हो। मान लो के ओ एच ले लिया, मान लो के ओ एच हाइड्रोलिसिस ले लिया, तो ओ एच इस बी आर को रिप्लेस करेगा, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका C H three C H two O H alcohol बनेगा। ये बन गया आपका क्या, वाई फॉर्म हो गया। देख लीजिए हाइड्रोलिसिस मतलब होता है अल्कलाइन हाइड्रोलिसिस, तो हाइड्रोक्सी ग्रुप इस बी आर को रिप्लेस करेगा, तो के बी आर बाहर निकल जाएगा और ये बना आपका यहाँ पर वाई। अब इसको क्या कर रहे हैं हम लोग, सोडियम हाइड्रोक्साइड, इन दोनों के रिएक्शन क्या फॉर्म होगा याद करो। अब यहाँ पे आपको याद आएगा N A O I, sodium hypoiodite. ठीक है, इनके रिएक्शन से अभी करेगा तो क्या बनेगा यहाँ पर सी एच थ्री, पहले बनेगा यहाँ पर कीटोन, ऐसा बनेगा आपका, पहले क्या बनेगा यहाँ पर आपका एसिटल्डिहाइड बनेगा, और एसिटल्डिहाइड फर्दर थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, फर्दर जाके क्या बनेगा यहाँ पर C H I, C H I three iodoform बनाएगा, मतलब ये आपका जेड, यहाँ थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन इधर, तो इसका जो आंसर आएगा वो आपका ए होगा। ध्यान देना यहाँ से थोड़ा कॉम्प्लिकेट, हाइड्रोलिसिस हो गया, समझ भी नहीं आता जल्दी से। और ये देखो यहाँ पर आपका हेलोफॉर्म रिएक्शन है, मतलब आयोडोफॉर्म है, दोनों रिएक्शन सोडियम हाइपोआयोडाइड प्रोड्यूस होगा, तो यहाँ पे आयोडीन, पहले इसको ऑक्सीडाइज करेंगे, ऑक्सीडाइज करके बनेगा अल्डिहाइड, अल्डिहाइड से बनेगा आपका क्या आयोडोफॉर्म। थोड़ा सा अलग है क्योंकि आपका, अ, ऐसा क्या, मतलब अल्कोहल में याद रखना है, अल्कोहल जो रहता है ना, अल्कोहल में इथेनॉल जो करता है, प्राइमरी अल्कोहल में इथेनॉल शो करता है हेलोफॉर्म रिएक्शन, ठीक है ना, क्योंकि इसका ऑक्सीडाइज करके अल्डिहाइड बनता है, अल्डिहाइड रेडिली ऑक्सीडाइज इनटू, ठीक है ना, आयोडोफॉर्म में हो जाएगा। ऐसा आपको याद रखना, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है यहाँ पर, तो इसको समझना पड़ेगा, दो चैप्टर कंबाइन हो रहे हैं ना यहाँ पर उसके लिए, ठीक है ना। प्राइमरी अल्कोहल में इथेनॉल शो करेगा, सेकेंडरी अल्कोहल में two ol, tertiary alcohol show नहीं करता हेलोफॉर्म। देख लीजिए आपको ये पांच में कंडीशन जो बता, ध्यान दीजिए। अगर हम अल्कोहल की बात करते हैं हेलोफॉर्म में तो प्राइमरी अल्कोहल में इथेनॉल शो करेगा, सेकेंड अल्कोहल में टू ऑल्स, ठीक है, उसके बाद फिर टर्शियरी शो नहीं करता। अल्डिहाइड कीटोन में बात करते हैं तो Aldehydes में सिर्फ एसिटल्डिहाइड, कीटोन में सिर्फ टू ओन्स, बस खत्म हो गया।
अब नेक्स्ट है 16 कैनिजारो रिएक्शन इन्वॉल्व्स, उसमें क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है, रिडक्शन भी होता है, लेकिन साइमल्टेनियस होता है, तो बोथ ऑक्सीडेशन रिडक्शन, इसका आंसर सी आएगा। एक मॉलिक्यूल का ऑक्सीडेशन, दूसरे मॉलिक्यूल का रिडक्शन, ऑक्सीडेशन रिडक्शन होता है, डीकार्बोक्सिलेशन होता ही नहीं है, हो गया। ऐसा एक्सप्लेनेशन देख लीजिए इसका। ओके, अब देखते हैं 17 question, the PK values of stronger acids are. Stronger acid क्या होता है, पीके वैल्यू क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए। आपको याद होगा smaller the value of PK तो क्या होगा, stronger will be acid and vice versa, याद आ रहा है आपको। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, एक है लोअर, फिर लिखा हायर, फिर लेस देन 8, फिर लिखा हायर देन 7, तो वो तो होंगे नहीं है, लेस देन 8, 8 से कम बोलो तो 7 है ना, तो न्यूट्रल की तरफ जा रहा है, नहीं, हायर देन 7 मतलब बेसिक तरफ जा रहा है, हायर नहीं होगा, लोअर ही आंसर आएगा इसका। <laughs> आ गया। चलिए अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन द रिएक्शन सीक्वेंस, ये दिया रिएक्शन, इथाइल अल्कोहल को फॉस्फोरस ट्राइब्रोमाइड से रिएक्शन किया तो ए बनेगा, ए को पोटेशियम साइनाइड से रिएक्ट किया तो बनेगा बी, बी का हाइड्रोलिसिस कर दिया एसिड तो बनेगा सी, तो सी को आपको आइडेंटिफाई करना है। चलिए देखते हैं, इसका लिख के देखना पड़ेगा। देखो हमने लिखा है C two H five O H, इसको हमने किससे रिएक्शन किया, फॉस्फोरस ट्राइब्रोमाइड, याद है ना। तो ब्रोमाइड इस ओ एच को रिप्लेस करेगा, ओ एच यहाँ पे आ जाएगा, प्रोडक्ट क्या बना यहाँ पर C two H five B R, ये बन गया आपका ए प्रोडक्ट। क्लियर। अब उसको पोटेशियम साइनाइड के साथ रिएक्ट किया, पोटेशियम साइनाइड मतलब साइनाइड इस ब्रोमाइड को रिप्लेस किया, ये इधर आ गया न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, तो बनेगा C two H five C N आ गया, ये बन गया आपका बी प्रोडक्ट। अब इसका हाइड्रोलिसिस कर दो, acid hydrolysis, addition of water in the presence of dilute mineral acid, ऐसा कर दो, दोनों को ऐसा लिख सकते हैं। तो साइनाइड किसमें होता है, कार्बोक्सी ग्रुप में होता है रिड्यूस, यहाँ लिखता हूँ answer C H three C O O H, ये आपका सी हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे C two H five, sorry C two H five, मतलब ये क्या बना आपका प्रोपियोनिक एसिड। अब ढूंढिए प्रोपियोनिक एसिड क्या है, एसिडिक एसिड, एसिड हमारी प्रोपियोनिक एसिड, इसका आंसर सी होगा, ऐसा निकालते आना चाहिए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है identify product in the reaction. तो एसिडिक एसिड को अमोनिया से रिएक्शन किया तो बनेगा इंटरमीडिएट, उसको हीट किया तो क्या बनेगा, प्रोडक्ट बोल रहा है। तो अगर मैंने अमोनिया इसके साथ हीट किया तो क्या बनेगा, देख लीजिए यहाँ पे प्रोडक्ट लिखूं क्या इधर, ये देख लीजिए C H three C O O H और उसको मैंने अमोनिया के साथ रिएक्ट कर दिया, तो यहाँ पे क्या बनेगा आपका C H three C O O N H four, याद आया। तो ये एच जाके इसमें अटैच हो जाएगा तो एन एच फोर, तो C H three C O O N H four बराबर है। अब उसको ये बन गया आपका इंटरमीडिएट, ये हो गया आपका इंटरमीडिएट, उसको हीट किया, हीट किया तो वाटर निकल जाएगा, यहाँ से दो हाइड्रोजन, यहाँ से एक ऑक्सीजन, मतलब क्या बनेगा C H three C O N H two और इसमें से वाटर बाहर निकल गया, तो ये प्रोडक्ट बना आपका। ये प्रोडक्ट कौन सा दिख रहा है, उसी के ऊपर सी दिख रहा है मुझे, बराबर है कि नहीं। चलिए हो गया, कर लो इसको नोट।
ओके, आज का लास्ट क्वेश्चन काफ़ी बड़ा है। In a set of the given reactions acetic acid yielded a product C. तो एसिटिक एसिड को हमने पी सी एल फाइव के साथ रिएक्शन किया तो ए बनेगा, ए को बेंजीन और अनहाइड्रस एल्यूमिनियम क्लोराइड तो बनेगा बी, बी को इथाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड और ईथर के प्रेजेंस बनेगा सी। तो प्रोडक्ट सी वुड बी कौन सा हो इस चारों में से, तो करके देखना पड़ेगा, रिएक्शन काफ़ी बड़ी है। तो हमने क्या किया यहाँ पर देख लीजिए, एसिटिक एसिड लिया हमने C H three C O O H, इसको हमने पी सी एल फाइव के साथ रिएक्शन किया तो क्लोरीन इस ओ एच को रिप्लेस करेगा, ओ एच यहाँ पे आ जाएगा। तो प्रोडक्ट देख लीजिए यहाँ पर, अ, C H three C O C L है ना, ये बन गया, ये बन गया आपका ए प्रोडक्ट एसिटिल क्लोराइड। उसको किससे रिएक्शन किया, ए को बेंजीन, बेंजीन के साथ रिएक्शन किया, मतलब यहाँ पर लिख देता हूँ C six H six in the presence of क्या ले रहे हैं, अनहाइड्रस, क्या लिया है, अनहाइड्रस एल्यूमिनियम क्लोराइड, मतलब ये फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन दिख रहा है। तो ये एसिटिल ग्रुप बेंजीन के एच को रिप्लेस करेगा, मतलब यहाँ बनेगा आपका C six H five C O C H three, ये बन गया एसिटोफिनॉन। तो ये बन गया आपका क्या, बी प्रोडक्ट। अब बी को हमको किस साथ रिएक्शन करना पड़ेगा, बी को इथाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड, यहाँ पे लिखता हूँ मैं C two H five M G B R, okay, इसके साथ रिएक्शन करने बोल रहा हूँ। ओके, तो अब देखो क्या बनेगा उसके साथ। तो यहाँ पे लिखते हैं C six H five C O, इसको ऐसे लिखता हूँ स्प्लिट करके, अ, एक काम करता हूँ सी एच थ्री को ऊपर लिख देता हूँ और यहाँ पर मैं ऐड करता हूँ ओ एम जी बी आर, है ना, बी आर लिया ना, ओ एम जी आर, और यहाँ पे करता हूँ सी टू एच फाइव। देख लीजिए आपको याद आया ना। तो अब यहाँ पर देख लीजिए सी टू एच फाइव जो होगा आपका, या इसको ऐसा कर देता हूँ, एक मिनट आपको ऐसा, ऐसा बना के लिख देता हूँ, ये देख लीजिए समझ आएगा आपको। तो यहाँ पे देखो सी टू एच फाइव इधर अटैच हो जाएगा और एम जी बी आर आपका इधर अटैच। एक मिनट इसको मैं और नज़दीक करता हूँ, दिख रहा है कि नहीं मालूम नहीं मुझे स्क्रीन में, एक मिनट हाँ। यहाँ पे लिखता हूँ मैं C two H five M G B R, ध्यान से देख लीजिए। अब सी टू एच फाइव इधर अटैच हो जाएगा, एम जी बी आर उस ऑक्सीजन गैस, देख लीजिए मैंने प्रोडक्ट बड़ा बनाया। अब इसका एसिड हाइड्रोलाइज कर दो, addition of water in the presence of dilute mineral acid, तो क्या होगा, यहाँ से बॉन्ड ब्रेक हो गया। तो अब यहाँ बनेगा आपका देख लीजिए C six H five C C H three हो गया, नीचे आ गया सी टू एच फाइव आ गया, सामने यहाँ पे आ गया ओ एच, वाटर का एच यहाँ पे अटैच कर दीजिए और यहाँ पे ओ एच, तो मतलब बाय प्रोडक्ट क्या बनेगा, एम जी ओ एच और बी आर। ये प्रोडक्ट बना आपका, ये आपका सी प्रोडक्ट। कहीं दिख रहा है इसका? बोलना सर ए ही दिख रहा है, बाकी मैच क्योंकि यही बड़ा है बाकी है ही नहीं है। आंसर आ गया, काफ़ी बड़ा था ना। ऐसे क्वेश्चन जिनको आ गए मतलब उनके कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर है। देखो यहाँ बहुत सारी चीज़ें देखो, यहाँ से यहाँ तक आपका देख लीजिए कार्बोक्सिलिक एसिड की केमिकल प्रॉपर्टी, यहाँ से आपका ये बन गया आपका कीटोन का प्रिपरेशन आ गया, फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन आ गया, उसके बाद फिर ग्रिग्नार्ड के साथ रिएक्शन करके हमने ये बना लिया टर्शरी अल्कोहल।
या अल्कोहल, मतलब दो तीन चैप्टर एक साथ मिक्स हो गए इसके अंदर। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, है कि नहीं। चलिए अब इतना कर लीजिए, फिर बाकी अभी नेक्स्ट चैप्टर हम अभी स्टार्ट करेंगे इसके बाद, ठीक है। चलिए इसका क्या आता है कमेंट्स में डाल के मुझे बताइए। ओके बाय, घर पर रहिए, पढ़ते रहिए और सेफ रहिए, और वीडियो सब अच्छा लगा तो अपने फ्रेंड्स को शेयर करते रहिए। ओके चलिए, ओके बाय, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करने के लिए ज़रूर बोलिए अपने फ्रेंड्स को। Okay bye.